दोस्तों आज हम देखेंगे TMS यानि ट्रांजेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम का नेक्स्ट वीडियो तो हलो दोस्तों मैं और बहुत-बहुत स्वागत है मैं चैनल स्टेडी कैब में तो फ्रेंट्स मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे त सिस्टम का सबसे पहले हम पांच स्टेप को फॉलो करेंगे पहला स्टेप है बेनिफिस्टरी रेजिस्टेशन दूसरा प्रियोत तिसरा किसे पो डिश्चार्ज चौता क्लेम शर्मिशन और पाच्मा क्लेम पेड मैं जाके हम क्लेम पेड देख सकते हैं फ्रेंट के लिए हम यहां पर हमarde करते हैं जैंगे नक्स फोच अपन होगा और इसमें तीन फिल्ड़ पहला है स्कीम का दूसरा नमबर का और तिसरा अडी टैप आड़ी नमबर यह ऐसमान आड़ी ए उसमें फिल करते हैं बाहर क्लिक करेंगे तो आईडी टैप आयुसमान आड़ी सेलेक्ट पर हमारे टेमस के पोर्टल पर चला आएगा जिसे यह प्रिया कुमारी है चोटी से बच्ची है इसका आयुष्मान कार्ट से पूरा डाटर यहां चला है इसका दो पार्ट है रेजिस्टेशन का पहला पार्ट में लेप साइड में आप देख सकते हैं पर्मनेंट अड्रेस जो है आयुष्मान कार्ट साया है और राइट साइड में यह कॉर्रोस्पंडेंस अड्रेस मांग रहा है अगर अगर प्रुस्पंडेंस अड्रेस और पर्मनेंट अड्रेस दोनों सेम होता है तो आप और उपर में देखिए एगढ़ चेक बॉक्स पर ट्रिक कर देंगे त तो यहां बच्ची का है तो पिता का नम पिता का डाल अब यहां दे सकते हैं registration date अगर आज कोई इन पेसेंट हुआ है भरती हुआ है तो हम यहां सरस्कूे में पहले यहां अगर 3-4 दिन 5 डिन advent अगर रेजिटेशन होता है तो आज के डेट में हमारे रेजिटेशन हम बैक में जाकर कर सकते हैं तो फिर यहां हम पांच तारिक आज ही डेट सेलेक्ट कर लेते हैं के बाद हम फिर से नीचे आएंगे नीचे थोड़ा सा स्क्रोल करेंगे यहां कोई डट सेलेक्ट कर देशे मैं पांच स्लेक्ट कर लिया आइश्मान में ते आडि नहीं भरेंगे और नीचे दो चेक बक्स है दोनों चेक बक्स पर क्लिक करेंगे ठीक है है दोनों चैक्क बोक्स पर कर दीए लुए और शुमक क्लिक करते हैं यहا Right है है कि पेहे वेरिफाइश करने के लिए यहां दो ऑप्षन अंपक्रद्द रुप्प्रिंट ओप करने के लिए तहसी तुम ही एंटी संब किलिक करेंगे और यहां से हम उठागु ले लेंगे यह कोई भी फिंगर हम ले लेंगे तो संब्समने रिया और शॉप उल्हाऊ और से सक्सिसफुल ओंगया और कैप्चर सॉकस्फुल होने के बाद को एक मैस्य आशा जैका दो यू वन तो रजिस्ट्र पैशन यह देक yaptया तो डिवॉब ट्रिश्ट्र क्रेशन करनेynnें पार्ट हमारा का यहां देखा क्षेकन्न कम्प्लीट है आँभ यहां पर कम्प्लीट हो गया तो हम यहां पर और यहां पर प्रडूद करेंगे ठीक है और तब हम okay किये, okay करने के बाद आपको name के साथ registration number आ जाएगा, चुकि है registration process complete हो गया, अब हम pre-authorization में जाएगे, तो हमें अब registration number पर क्लिक करना हो, जहीं हम registration number पर क्लिक किये, आपका windows फिर से ओपेज open हो गया, ठीक है, left side में आप देख सकते है, pre-authorization में आ चुका है, प्रोसेस स्टार्ट है, अब हम देख सकते हैं, यहां पर pre-authorization का सबसे पहला step होगा, यहीं ट्रीटमेंट का, पेशेंट को किस specialty में भरती करना है, तो अगर पेशेंट को acidity है, या gas का problem है, इसमें हम वही package बुक करने जा रहे हैं, तो इसके लिए कौन सा specialty चुज होगा, तो ह medicine किसी का, यह medicine जो है, किसी को cure करेगा, किसी का इलाज करेगा, तो general medicine में हमने यहाँ choose करकर, इसके बाद हम चाहते है, gastrology तो gastrology का practice होता है, उसको हम यहाँ पर select कर लेंगे, type करके, यह procedure select होते हैं, ठीक है, यहाँ पर procedure add होने का option आ जाएगा, यहाँ पर load होगया, clinical note है, ब को हम यहाँ पर procedure करते हैं, हमारा procedure add होगया और इस पर okay पर click कर दिये, अब चलिए, यहाँ पर देख सकते हैं, friends, यहाँ पर हमारा amount नहीं ड़ाया है, चुकि हम specialty select कर लिए, procedure select कर लिए, तो भई, हमको तो patient को routine बाद में भरती करना पड़ेगा, कि यह योजना ही भरती करने इन परेसेंट के लिए, चलिए action के जिस नीचे दो आइकन दिया हुआ है, और एक क्रोस दिया है, क्रोस में वहाँ से कट कर सकते हैं, यह specialty cancel हो जागा, दूसरा चुछ कर सकते हैं, और दो आइकन में से एक आइकन एक्टिव है, action लेने के लिए, चुकि भरती हमको करना है, तो एक्टिव करेंगे, और उसमें हमको स्टैटिफिकेशन का आप्शन आजाएगा, यह बेट कटेगरी वगरा आजाएगा, बेट कटेगरी में बहुत सरे आप्शन होता है, जैसे रूटिन वार्ड होता है, आइस्टिव होता है, तो हम चुकि जेनरल मेडिसिन का पैकेश रुपया का है, और बेट हमने बुक कर दिया, तो जैस्ट नीचे आएंगे, अप्लोड करने के लिए उप्सिन आएगा, तो जो हमारा इन पेसिंट का पर्ची कटा रहेगा, ठीक है, शिलीप रहेगा, पावती रहेगा, वह यहां अप्लोड हम कर देंगे, अप्ल पॉर्रोद आप्सिंट करने के बाद कुछ पेसिंट का पास्ट मेडिकल हिस्ट्री मांगता है, और उसका फैमिली का तो ओके करेंगे, यहां अप्सन आएगा, सब्सक्राइब करेंगे इसको सेफ करते हैं नीचे क्लोज का है बटन क्लोज हम कर दिए फिर से हम सब्मिट किया सब्मिट करने का फिर से कुछ जेनरल फाइंडिंग्स माहेंगा जैसे मैं बता दूं कि आपको कोई भी चीज भड़ते समय सिर्फ स्टार मार्किंग वाले को इसके बाद सेफ करेंगे सेफ करने के बाद ऑके अप्सन आएगा और किलिक कर देंगे तो क्लोज का बटन है यहां से ख्लोज कर सकते हैं तो चले फिर से नीचे श्क्राइब करेंगे और यहां पे देख सकते हैं हमारा कंप्लीट हो गई हैं इलाज को प्रोसे पूरा कंप्लीट होगा अब हमिरे लाज करेंगे अब करते हैं देखिए वह किस नंबर रिचेशन जब की जे तो रियोत की थे तो रियोत के लिए अब से से स्मने तेरा उपर आ गया अब नीचे कुछ प्रोसेस हैं आप देख सकते हैं कि सबसे पहले कोईट की से नहीं इसमें अगर नो है तो इस एस हो यहां पर देख सकते हैं का यहां डीटेल्स फिलब करना है ट्रेटिंग डॉक्टर जो है जो इलाज कर रहा है डॉक्टर जैसे पूसका नेम कॉंटेक्ट नंबर मेडिकल कॉंसिल का रेजिस्टेशन इसके बाद जब कि जो हमारा इलाज स्टार्ट होँ ऐस्टार्ट भरके शेप कर लेना है सेफ देट करेंगे उदेट एक सेफ और नीची हमारा सक्सेफल्सेफ होगा अब ओकी कर देंगे नीचे जर्ट जालेकर दो राइट सैड में डिश्चार्ज और डेट का तो आप देख सकते हैं हमें डि जेनरल मेडिसीन के case में 3-4 दिन का होता है और यहां कोई special case नहीं है star marking होला है procedure के से no कर देंगे यहां पर check box पर trick कर देंगे ठीक है जो star marking हो वही फिलप करेंगे अब क्या करेंगे यहां पर हम verify and submit पर click करेंगे क्लिक करने के बाद फिर से हमको discharge के लिए भी हमको thumb मांगेगा फिंगर प्रिंट मांगेगा तो हम चलिए यहां fingerprint पर किये तो fingerprint मांगा fingerprint मांगने के बाद हमने finger दिया एक attempt में fingerprint बच्चा का नहीं लिए अब दुसरा का आपको फिर से दुबारा करना पड़ेगा चलिए यहां पर हमने दुसरा का अटेम्ट में हमारा finger ले लिया जो भी है प्रिया कुमारी बच्ची है और इस वेरिफाइड सक्सेस्पल हो गया ठीक है अब तो देखिए दो बार हमने registration के समय दो बार हमने थम इंप्रेशन समय और discharge के समय ठीक है प्रियोतराइशन समय हमें थम इंप्रेशन को जुरूत नहीं चलिए यहां पर हम कर लेंगे इसका सक्सेस्पल हो गया ठीक है डिस्चार्ज होगी अब देखिए फ्रेंट करेंगे ठीक है करने के बाद अब बेनिफिसरी चला भी जाएगा तो कोई दिकत नहीं कि उसका थम इंप्रेशन डिश्चार्ज वाला सेव हो चुका है ठीक है अब अराम से हम दोस मिनट पंद्रह मिनट या एक गंटा के बाद भी हम क्लेम सब्मिट कर सकते हैं यानि हम यह अब डिश्चार्ज करने मेरा कमरा गया अब हम डिश्चार्ज फोटो डालेंगे यहां पर पर अप्डेट कर लेंगे बार बर मांगना नागता है ठीक है अब वेरिफाय चेकबक्स प्लिक करके वेरिफाय और सब्मिट करेंगे तो फिर से आपको यहां से मांगेगा कि होस्पिटल को पास होता है जो हम अपलोड किये जाते हैं जैसे अभी हमने यहां पर डिश्चार्ज समरी सीट है पहला बटन है उसको हम डाउनलोड करेंगे डाउनलोड करकर इसको हम प्रिंट कर लेंगा दो पेजर का यह डिश्चार्ज समरी स्लिप होता है और यहां तीन सिखनेचर चाहिए होता है एक सी पहला नमबर सबसे नीचे आपको पेशंट का या अटेंडेन्ट का दूसरा पीमम का और उपर सबसे डॉक्ट ट्रीटिंग डॉक्टर का इसको हम प्रिंट कर लिए प्रिंट करके तीनों सिखनेचर हम एक तो पैसेंट का दूसरा रोब में और तिसरा ट्रेटिंग डॉक्टर का तिनु सीनिचर लेकि हम उसको पुना क्या करेंगे आप स्कैन कर लेंगे और स्कैन करके अपने सिस्टेम रख लेंगे और फिर से हम वेरिफाइए अंड सब्मिट करेंगे तो यह हमारा डॉक्मेंट अटैजमिंट का आप्शन मंगेगा आजाएगा अब यहां सब्सक्राइब फोटोग्राफ एड़ कर लेते हैं चलिए जो पेशन्ट हो इसका ऑनवेड फोटोग्राफ हमने एड़ कर लिया ऑनवेड फोटोग्राफ डालने के बाद यहां अपडेटेट दिखाएगा इसको ओके कर दिए ठीक है और जैस्ट नी यह करते हैं कि को करा लिए सब्सक्राइब करा लिए तो बहुत सारे संस्थान में अपना इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं मिले तो आप सकते हैं लिए आप उठा लेने के बाद भी आप शाब्सम्रीयर डाwnलोड करके सिग्निचर कर वाएंगे यहां चलिए हमने pac कर दिया फिर सब्मिट करने के बाद नीचे आएंगे तो नेक्स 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 करते जाएंगे तब तक करेंगे जब तक प्रिवेस के बटन ना जाए इसके बाद जैस नीचे क्लोज कर देंगे इस आप्शन को क्लोज करने के बाद फिर से वेरिफाइएंड सब्मिट करेंग यहां से वेरिफाइड हम सब्मिट करेंगे तो यह डिस्चार्ज का प्रोसेस अब लगभग लगभग खतम होने वाला है अब डियो वन टू इनिसियेट क्लेम तो हाँ क्लेम इनिसियेट करने चाहते हैं तो ओके हम क्लिक कर दी ठीक है ओके करने के बाद जस्ट फ्यू में में लेटर अब बोल रहा है कि क्लेम इनिसियेशन के लिए बोल रहा है तो ओके कर दें हम क्लेम इनिसियेट करना चाहते हैं अब क्लेम इनिसियेट करने के लिए जहीं करेंगे ओके करेंगे तो हमारा जस्ट क्लेम